नमस्कार दोस्तों, जब से रशिया और यूक्रेन का क्राइसिस चल रहा है, यूएस के द्वारा प्लानिंग की जा रही थी कि जल्द से जल्द ट्रूप्स को भेजा जाएगा, सोल्जर्स को भेजा जाएगा। यहां पर इनफैक्ट आप देख सकते हो एक हफ्ते पहले की न्यूज है, Biden weighs deploying thousands of troops to eastern Europe and Baltics. और फाइनली यहां पर निर्णय ले लिया गया। आप देख सकते हो कल ही यह खबर आई है, Biden approves US troop deployment to eastern Europe. तो यहां पर हम देखेंगे कि एग्जैक्टली पूरा मामला अभी चल क्या रहा है इस समय प्रेजेंट कॉन्टेक्स्ट में, और यहां पर कितने ट्रूप्स कौन से देश में भेजे जा रहे हैं, क्योंकि हम ईस्टर्न यूरोप की बात कर रहे हैं। मैप के माध्यम से काफी कुछ जानने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप यूपीएससी या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर study I Q dot com visit कर सकते हैं, वहां से सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में आपको सभी एमसीक्यूज मिल जाएंगे। चलिए सबसे पहले हम यहां पर देखेंगे एग्जैक्टली अभी हुआ क्या है। जो बाइडन अमेरिका के राष्ट्रपति ने फॉर्मली अप्रूवल दे दिया है कि करीब 3000 यूएस ट्रूप्स इनको डिप्लॉय किया जाएगा तीन देशों में। कौन-कौन से देश हैं? Poland, Germany and Romania. यहां पर आप इस मैप में अच्छे से देख सकते हो कि कौन-कौन से जो नेटो के मेंबर्स हैं, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, याद रखिएगा ये एक मिलिट्री मल्टीनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, मल्टीलैटरल ऑर्गेनाइजेशन है। और यहां पर आप जैसा कि देख सकते हो जो फाउंडर मेंबर्स हैं ये डार्क कलर में दिया हुआ है। और उसके बाद धीरे-धीरे जो देश ने ज्वाइन कर लिया था, जैसे कि अभी प्रेजेंट में टोटल अगर आप देखिए तो 30 मेंबर्स इसमें आपको देखने को मिलेगा। और यहां पर राइट साइड में आप देखोगे तो जो यूक्रेन है वो लंबे समय से कोशिश कर रहा है कि यहां पर वो इस नेटो का अलाई बन जाए, नेटो का पार्ट बन जाए। तो बेसिकली क्या है कि यहां पर जो मॉस्को और जो रशिया है उन्होंने अपने जो ट्रूप्स हैं, सोल्जर्स हैं, उसको, उसको ऑलरेडी डिप्लॉय किया हुआ है। 1 लाख से भी ज्यादा ट्रूप्स ऐसा बताया जा रहा है कि वहां पर बॉर्डर एरियाज पर देखने को मिलेगा। और इसी की वजह से यहां पर कोशिश की जा रही है कि जो नेटो के मेंबर्स हैं, तो यहां पर हम बात कर रहे हैं जर्मनी, ये रहा जर्मनी आप देख पाओगे, ये रहा पोलैंड और यहां पर रोमानिया। तो रोमानिया और पोलैंड की जो बाउंड्री है, ध्यान रखिएगा आपके exam पॉइंट ऑफ व्यू से, ये आपका यूक्रेन के साथ जुड़ती है। इनफैक्ट यूक्रेन की बाउंड्री अच्छे से याद रखिएगा कि यूक्रेन जो है आप देखोगे यहां पर पोलैंड, स्लोवाकिया, हंगरी और रोमानिया, ये चार जो आपके नेटो के अलाइज हैं उनके साथ बाउंड्री जुड़ते हुए देखने को मिलेगी। और यहां पर भी आप देख पाओगे बेलारूस, ये भी आपका है, लेकिन बेलारूस क्या है इस समय, ये मॉस्को के काफी ज्यादा नजदीक है। इसके जो प्रेसिडेंट हैं बेलारूस के अलेक्जेंडर लुकाशेंको, आपने सुना होगा, वो इस समय रशिया के साथ काफी ज्यादा करीब रखते हैं। तो यहां पर बेसिकली अभी के लिए 3000 जो ट्रूप्स की हम बात कर रहे हैं वो जर्मनी, पोलैंड और रोमानिया, यहां पर अप्रूवल दिया गया है ताकि जो नेटो कंट्रीज हैं उनको एक प्रकार से अश्योरेंस मिल सके और एक प्रकार से भरोसा हो कि कल के डेट में अगर रशिया किसी भी प्रकार की छेड़खानी करने की कोशिश करता है, यूक्रेन पर अटैक करता है, जो भी कुछ होता है, तो वहां पर जो नेटो के अलाइज हैं, मतलब कि यहां पर यूएस के अलाइज आप कह सकते हो एक प्रकार से, क्योंकि इसको यूएस के द्वारा लीड किया जाता है, तो यहां पर वो सेफ फील करेंगे, ऐसा यहां पर कोशिश है और यही यूएस ऑफिशियल्स का भी कहना है। यहां पर आप देख सकते हो जो पेंटागन के प्रेस सेक्रेटरी हैं जॉन किर्बी, उनके द्वारा बताया गया कि करीब 2000 ट्रूप्स को अभी के लिए यूनाइटेड स्टेट से डायरेक्टली भेजा जाएगा, जो कि पोलैंड और जर्मनी में जाएंगे। तो यहां पर 2000 ट्रूप्स क्या होंगे, यूएस से आएंगे डायरेक्टली और उनको जर्मनी और पोलैंड में डिप्लॉय किया जाएगा। इसके अलावा यह भी बताया गया है कि जर्मनी में ऑलरेडी 1000 ट्रूप्स मौजूद हैं यूएस के, उनको यहां से हटा उठाकर रोमानिया भेजा जाएगा। तो इस तरह से पूरा वर्क करने वाला है। तो 1000 ऑलरेडी वहां पर हैं, 2000 और भेजा जा रहा है, तो टोटल यहां पर 3000 ट्रूप्स को डिप्लॉय किया जा रहा है, यही अप्रूवल दिया गया है। और जैसा कि मैंने आपको बताया, यहां पर यूक्रेन और रशिया का जो बॉर्डर है, इस पे पूरा यहां पर आपको देखने को मिलेगा कि सोल्जर्स रशिया के द्वारा डिप्लॉय कर दिए गए हैं। डर यह है कि वो कभी भी अटैक कर सकता है। फर्दर यहां पर किर्बी ने एक और चीज बोला कि ये जो मूव है हमारा 3000 एडिशनल सोल्जर्स, क्योंकि याद रखिएगा ऑलरेडी यूएस के सोल्जर्स वहां पर आपको देखने को मिलेंगे, ये जो ईस्टर्न यूरोप है वहां पर ऑलरेडी सोल्जर्स हैं, ये एक्स्ट्रा 3000 और भेजे जा रहे हैं वहां पर। और यहां पर किर्बी का कहना था कि ये परमानेंट नहीं है और उन्होंने एम्फेसाइज किया कि फोर्सेस जो है वो यूक्रेन में फाइट करने के लिए नहीं जा रही हैं। ध्यान रखना है आपको कि कोई भी देश जो है वो इस तरह से डायरेक्टली तो बोल नहीं सकता कि यो यूक्रेन में यहां पर फाइट करने के लिए जा रही हैं, लेकिन जाहिर सी बात है कल के डेट में अगर किसी प्रकार की गड़बड़ी होती है, वॉर जैसा हो जाता है, तो यहां पर ये जो ट्रूप्स हैं वो उसके अंदर जाहिर सी बात है शामिल ही होंगे। तो बाइडन ने ये जो पूरा डिसीजन है वो ट्यूसडे को ही यहां पर जो डिफेंस सेक्रेटरी हैं लॉयड ऑस्टिन, उनके साथ मिलकर ये पूरा लिया है। इसके अलावा यहां पर आप देख सकते हो जो किर्बी है उन्होंने ये भी कहा कि ये जो एक्स्ट्रा ट्रूप सोल्जर्स यूएस भेज रहा है, ये मूवमेंट जो हो रही है, इसका मतलब ये नहीं है कि यूएस समझता है कि पुतिन जो है वो अटैक करेंगे यूक्रेन के ऊपर, लेकिन हाँ अगर वो यूक्रेन पर इन्वेड करने की कोशिश करते हैं तो जाहिर सी बात है इसका बहुत बड़ा कॉन्सिक्वेंसेस होगा। और साथ ही साथ उनका यह भी कहना था कि इसकी वजह से क्या होगा कि जो नेटो के अलाइज हैं, अगर आप नेटो का एग्रीमेंट देखोगे उसमें है एक आर्टिकल 5, नेटो में, नेटो के आर्टिकल में आर्टिकल 5 है। आर्टिकल 5 बेसिकली क्या कहता है कि अगर आप नेटो के किसी भी मेंबर पर अटैक होता है, मतलब जो 30 कंट्रीज हैं उसमें 30 कंट्रीज हैं, उसमें किसी भी कंट्री पर अटैक होता है तो वो सभी 30 कंट्री के ऊपर अटैक माना जाएगा और ऑटोमेटिकली उन बाकी देशों को यहां पर उस देश को सुरक्षा प्रोवाइड करनी होगी और इसी की वजह से ये सारा आपको देखने को मिल रहा है। अब इसका सिग्निफिकेंस क्या है वो समझने की कोशिश करिए। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज इसमें यह है कि पहली बार यहां पर, मतलब कि जब से बात कही जा रही है कि पुतिन कभी भी इन्वेजन लॉन्च कर सकते हैं यूक्रेन में, उसके बाद से पहला ये सिग्निफिकेंट मौका आया है जहां पर ट्रूप्स की हम बात कर रहे हैं कि यूएस यहां पर ट्रूप्स भेज रहा है और इसीलिए इतना ज्यादा सिग्निफिकेंट हो जाता है क्योंकि रशिया ने किसी प्रकार का जो डी एस्केलेशन का साइन है वो नहीं दिखाया है। जितने भी डिप्लोमेटिक टॉक्स हुए हैं यूएस और नेटो के बीच में वो फेल हो गए हैं। यहां पर एक इंपॉर्टेंट चीज दिखाता हूं, आप देखिए, अगर आप एट्थ ऑफ जनवरी को देखोगे, यहां पर अगर आप एट्थ ऑफ जनवरी को अगर देखेंगे तो ये रशिया का बॉर्डर आपको दिख रहा होगा यहां पर, राइट, रशिया और यूक्रेन का बॉर्डर। तो पहले रशिया ने क्या किया था कि यहीं पर ट्रूप्स को डिप्लॉय किया था आपने, लेकिन जैसा मैंने बताया कि ये जो ये वाला कंट्री है बेलारूस, ये यूक्रेन के जस्ट नदर्न साइड में आप देखोगे बेलारूस जो है वो यहाँ पर अलाई है रशिया का। तो अब राइट साइड वाला अगर आप मैप देखोगे, यहाँ पर ये 27 जनवरी का लेटेस्ट मैप है। यहाँ पर ये दिखाया, दिखाने की कोशिश मैं आपको कर रहा हूं कि किस तरह से देखिए जो रशिया के ट्रूप्स हैं वो यहाँ पर बेलारूस के अंदर भी यहाँ पर डिप्लॉय किए हुए हैं। मतलब कि क्योंकि ये दोनों पार्टनर हैं, इसकी वजह से एक प्रकार से आप कह सकते हो यूक्रेन को आधे से ज्यादा जो है वो घेरा जा चुका है, एक प्रकार से कवर कर लिया गया है सोल्जर्स के माध्यम से। और इसीलिए बार-बार ये जो खबरें हैं वॉर की, इन्वेजन की, वो आपको देखने को मिलेगा। जहां तक इन्वेजन का रूट है वो भी पॉसिबिलिटी बताई जा रही है कि यहां पर तीन रूट हो सकते हैं। एक तो नदन वाला रूट हो गया बेलारूस और रशिया के माध्यम से यहां पर, फिर इसका सेंट्रल रूट हो गया जैसे कि आप देख सकते हो, और स्पेशली सेंट्रल रूट में अगर आप देखोगे तो यहां पर आपको रशियन सेपरेटिस्ट देखने को मिलेंगे, मतलब कि यूक्रेन में वो लोग रहते हैं और वो चाहते हैं कि रशिया के साथ जुड़ जाएं, तो ये भी आपको देखने को मिलेगा। तो यहां से भी इन्वेजन हो सकता है, या फिर सदर्न साइड, ये जो क्रीमिया लिया था रशिया ने 2014 में, यहां से भी इन्वेजन किया जा सकता है। ये सारी पॉसिबिलिटीज बताई जा रही हैं। इसके अलावा मैं आपको ये भी बता दूं, क्योंकि ये सारी चीजें हो रही हैं, इसकी वजह से 8,500 Troops को अलर्ट पे रख दिया गया। यूएस के अंदर 8,500 ऐसे ट्रूप्स हैं जो एकदम अलर्ट पे हैं और कभी भी आवश्यकता पड़ेगी अगर नेटो रिस्पांस फोर्सेस की और यूएस के फोर्सेस को, को बुलाया जाएगा तो उनको तुरंत ही वहां से भेज दिया जाए, ऐसा किया जा रहा है। और जो प्रेस सेक्रेटरी हैं किर्बी, उन्होंने यही कहा कि ये जो Troops deploy किए जा रहे हैं वो 8,500 से सेपरेट है, मतलब जितने भी Troops की हमने बात की वो अलग-अलग हैं और पेंटागन किसी प्रकार की पॉसिबिलिटी को रूल आउट नहीं कर रहा है कि आगे चलकर और भी Troops की मूवमेंट हो सकती है। मतलब यहां पर क्लियर इंडिकेशन दे दिया गया है कि यूएस और भी जो सैनिक है वो भेज सकता है अपने देश से ईस्टर्न यूरोप के अंदर, ताकि वो नेटो के अलाइज को सेव कर सके। अब देखिए ये इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि बैलेंस आपको नहीं देखने को मिलेगा। एक तरफ रशिया है, दूसरी तरफ यूक्रेन है। रशिया के पास बहुत बड़ी मिलिट्री शक्ति है और यहां पर कंपैरिजन भी आप देख सकते हो। यहां पर Troops की अगर हम बात करें, वैसे अगर हम एक्टिव Troops की बात करें, इस समय एक्टिव कितने हैं, तो करीब रशिया के पास 9 लाख एक्टिव Troops हैं, यूक्रेन के पास 2 लाख एक्टिव Troops हैं। इसके अलावा अटैक एयरक्राफ्ट हो गया 98 यूक्रेन के पास हैं, 1500 से ज्यादा आपको रशिया देखने को मिलेगा। हेलीकॉप्टर की आप संख्या देख सकते हो, टैंक हो गया, हर मामले में 2500 टैंक इनके पास हैं तो इनके पास 12,000, 12,500 हैं। आर्मर्ड व्हीकल्स हो गए, टावर्ड आर्टिलरी हो गया। तो मिलिट्री स्ट्रेंथ के मामले में यहां पर आपको क्लियरली देखने को मिलेगा कि रशिया एक बहुत बड़ी, एक महाशक्ति आप कह सकते हो। इसी की वजह से यहां पर यूएस और नेटो के अलाइज एक प्रकार से आप कह सकते हैं यूक्रेन का पूरा साथ दे रहे हैं। अब ये जो भी कदम हुआ इसकी वजह से जो नेटो के अलाइज हैं उन्होंने इस मूव को वेलकम किया है कि अच्छी बात है कि यूएस जो है वो अपने Troops को भेज रहा है। जो पोलैंड है, पुलिस जो पॉलिश जो ऑफिशियल्स हैं उन्होंने कहा कि हम काफी लंबे समय से पॉसिबिलिटी देख रहे थे कि यूएस से जो Troops हैं वो हमारे देश में आए और हमें एक प्रकार से सेफ फील करे। आप देख भी पाओगे यहाँ पर जो पोलैंड के फॉरेन मिनिस्टर हैं वो उनका विजिट चल रहा है इस समय, थर्सडे से स्टार्ट होने वाला है वॉशिंगटन में, और इसी को लेकर सारी बातचीत हो रही है। तो ये तो करंट सिचुएशन हो गया। जहां तक भारत के पर्सपेक्टिव से बात है तो देखिए भारत की तरफ से अगर हम कंसर्न्स देखें तो मेनली यहां पर जो कम्युनिटी रहती है इंडियन कम्युनिटी, वो आपको स्टूडेंट्स की मिलेगी और उसमें भी मेडिकल जो कॉलेजेस हैं वहां पर स्टूडेंट रहते हैं, उनकी बड़ी संख्या देखने को मिलती है। ऑलरेडी मैं आपको बता दूं कि जो इंडियन एम्बेसी है कीव में, यूक्रेन की जो कैपिटल है कीव, वहां पर इंडियन एम्बेसी ने जो इंफॉर्मेशन है उसको जुटाना स्टार्ट कर दिया है कि एग्जैक्टली कितने लोग हैं, क्या हैं, क्योंकि कल के डेट में अगर कुछ भी पॉसिबिलिटी होती है वॉर की तो तुरंत वहां से हम उनको निकाल सकें, राइट। और यहां पर आप देख भी पाओगे कि जो गवर्नमेंट का एस्टिमेट है अट्ठारह हजार इंडियन स्टूडेंट्स इस समय यूक्रेन के अंदर मिलेंगे, लेकिन हो सकता है कि ये संख्या कम हो गई होगी बिकॉज रिसेंट में जो लॉकडाउन हुआ था, जो कोविड पैंडेमिक हुआ था, उसकी वजह से ऑनलाइन जाने की वजह से ये कम हो गया होगा। और आपको पता ही होगा रिसेंटली अभी मैंने वीडियो भी बनाया था जहां पर भारत ने जो स्टैंड लिया है वो एक प्रकार से बैलेंस स्टैंड लिया है, या फिर आप कह सकते हो रशिया की तरफ टिल्टेड वो स्टैंड है। यूएस और नेटो बाकी जो देश चाहते थे कि recently United Nation Security Council के अंदर जो वोटिंग हुआ है उसमें वो यूएस का साथ दें, यूक्रेन का साथ दें, लेकिन इस इस पूरे वोटिंग में यहां पर भारत ने क्या किया कि एब्सटेन कर दिया। मतलब कि एक यूएनएससी सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर मीटिंग हो कि ना हो, यूक्रेन क्राइसिस को लेकर मीटिंग हो कि ना हो, इसको लेकर वोटिंग हो रहा था, तो भारत ने एब्सटेन कर दिया, ना किसी भी तरफ का पक्ष नहीं लिया गया। लेकिन इसको एक प्रकार से रशिया का ही पक्ष माना जा रहा है क्योंकि यहां पर एब्सटेन किया है और रशिया का साथ दिया एक प्रकार से आप कह सकते हो भारत ने। तो अभी ये सिचुएशन मिलेगा और भारत के लिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। रशिया और जो चाइना का पूरा आपका कॉम्बिनेशन देखने को मिल रहा है ये भारत के लिए थोड़ा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है, इसीलिए कहीं ना कहीं हम एक बैलेंस्ड अप्रोच इस पूरे मुद्दे पर लेने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये पूरा विवाद है दोस्तों, आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हैं, क्योंकि हम यूरोपियंस की बात कर रहे हैं तो आपको पता ही होगा फिफ्टीन सिक्सटीन सेंचुरी में काफी यूरोपियंस आ रहे थे भारत के अंदर। तो यहां पर प्रिंटिंग प्रेस की अगर हम बात करें, फर्स्ट टाइम जो भारत में लाया गया था मिड सिक्सटीन सेंचुरी में, ये किसके द्वारा लाया गया था ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, आप टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका राइट आंसर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। इसके अलावा अगर आप टेली पीडीएफ चाहते हैं तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ पाएंगे। साथ ही साथ यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो ऐप को डाउनलोड करिए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.